हमने clear किया reproduction और इस reproduction में अब हम चल रहे हैं male और female reproductive organs की और तो male reproductive organ, male reproductive organ को हम यह आप कह सकते हैं spermatangium, known as पुंधानी, unicellular and spherical, spermatangia developed on trichoblast, जो शाखाएं हैं, फलाद शाखाएं, छोटी limited growth, उन्हें हम बोलते हैं trichoblast, trichoblast के tip पर male gametophyte जो है, वो develop होता है spermatia, यहाँ हम diagram से देख सकते है spermatia, यह इसका development stage है, इसको भी समझते हैं, the mature spermatia is a globular, oblong, unicellular, एकल कोशी की है, एकल केंदर की है, haploid सा रचना होती है, जो की एक globular या कौन सेप में होती है, during development of spermatia, all cell expected a few basal cells, divided periclinally, कोशी का हैं, जो हैं, वो periclinal division करती है, अर्थात, परितनिक, और परितनिक विभाजन से form करती है, paricentral cells, इसी diagram को अगर हम एक बार diagrammatic representation से बना के देखें, तो डंग से देखिए, यहाँ पर यह है central cell, that is trichoblast cell, जो की वहाँ पर develop हो रहा है, इस trichoblast cell के अंदर अगर अगर अपन यहाँ पर देखें, तो इस division को बोला जाता है, परितनिक विभाजन से उपर की और एक कोशिका बढ़ती है, तो सेम इसी विभाजन से यहाँ पर जब यह विभाजन होगा, तो इस से बाहर की और कोशिका बनेंगे अर्थात, अगर मैं इसको central cell मानूं, तो इसके विभाजन से, यहाँ बाहर की और एक विभाजन, यहाँ एक विभाजन, यहाँ एक विभाजन यहाँ एक और मैंने हला कि यह कोशिका दूर बनाई है लेकिन समझने की बात है कि इसके चारो तरफ अर्थात इस कोशिका के पैरिसेंट्रल यहाँ पे विभाजन हो रहा है जिससे बाहर की तरफ हमको कोशिका यह मिल रही है जिसे हम बोलते हैं परिदिय कोशी का या पेरिफरल सेल्स तो यहां इस डाइग्राम में हमें ये पेरिफरल सेल्स देखने को मिल रही है जब हम LS देखेंगे तो हमें पेरिफरल इन दो पंक्तियों के रूप में ही दिखाई देगी जब हम TS के रूप में देखेंगे तो यह peripheral हमें चारों तरफ बनी वी दिखाई देती हैं देजार peripheral cells अब इनी peripheral cells में एक और विवाजन होगा जिसके फल्सरूप बाहर की तरफ 2-4 कोशिकाएं बनेंगी जो की समसूत्रिय वाजन के फल्सरूप हैपलोईड होगी इन्हें बोलते हैं sporengia mother cells मात्रिकोशिकाएं और यह प्रतेग मात्रिकोशिका कायं तरण दुआरा विक्सित करती है एक चल भी जानू को non as anthrozoids या flagelline के अंदर नहीं पाये जाएगा अचल होते हैं non flagellate होते हैं anthrozoids या फिर peer shape नाश्पती के आकार के अचल पुन क्या बोलते हैं इनको पुम्नू बोल सकते हैं spoms या पुम्नू को विक्सित करते हैं तो यहां देखें तो during development of sporengia all cell except the basal cell divide periclinal यह रहा परितनिक विभाजन परितनिक विभाजन के फल्सरूप paricentral cells बनाती हैं परिधिय कोशिका central cell के चारों तरफ each paricentral cells undergoes several divisions and form spermatangial mother cells और इनको पर बनती हैं पुम्नू मात्र कोशिका है each one cut off 2 to 4 unicellular bodies यह 2 से 4 एकल कोशिके सरचनाय बनाती हैं इनसे develop होता spermatangia each spermatangia develop into a single non-motile malgamit और इसको हम बोलते हैं spermatia जो की haploid होता है इसे हम बोल सकते हैं sperm पर sperm से ज़्यादा बढ़िया शब यहां पर आएगा हिंदी में हम लिख सकते हैं पुम्नू और यहां हम कर सकते हैm sperm the spermatia are liberated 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 का मतलब होता है प्रकेर्णित यह निकलना प्रकेर्णन फ्रॉम दे इस्पर्मेटेंजिया थू एं नेरो अपिकल सिल्ट on the wall बित्ती के ओपर एक सिल्ट बनने से इनका विमोचन होता है प्रकेर्णन यह विमोचन next the spermatia are dispersed through water और spermatia का जो प्रकेर्णन है यह जो विमोचन है वो water current यह जल की लहरों के साथ होता है हाला कि यह अचल होते हैं बट हलके होते हैं और gelatinous होते हैं जो पानी की सते पर तैरते हैं डूबते नहीं हैं next female reproductive organ की बात करें तो female reproductive organ is called carpogonia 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 develop at the top of 2 to 5 cells carpogonial filament वो ही trichogine trichoblast same trichoblast के seeds से just 2 या 3 कोशे का है छोड़ कर इनका विकास होता है जैसे male का होता है वैसे ही female का होता है लेकिन अलग-अलग gametophytic thallus के उपर the carpogonial filament develop on a female gametophyte thallus और ये एक female gametophyte thallus trichoblast के उपर हमने पिछली वाली slide के अंदर इस diagram को देखा था flask के समान सरचना है एकल कोशी किये है non-jacketed है आवरण नहीं है इस फूले वे भेज के आधार पर पाया जाता है female egg female egg nucleus इसको हम बोलते हैं trichogyn इसको बोलते हैं trichogyn और आगे से चौँच के समान मोडा हुआ होता है the carpogonium is a flask-fave body with a basal sloven region containing egg is known as carpogyn और जो neck है सुराइदार लंबा इसको बोलते हैं trichogyn ये सरचना है हमें यह देखने को मिलती है ये developmental stages है of carpogonia these are the developmental stages जिसके अंदर first जो trichogyn है यहां पर develop हो रहा है trichogyn इसको भी समझ लेते हैं यह बहुत important है यहां पर यह आ रहा है पूरा का पूरा trichogyn और यह जो trichogyn है इससे उपर की तरफ one, two, three cells हमने छोड़ दी है नीचे की तरफ भी one और two cells को छोड़ दिया है अर्थात नीचे रूपर की cells को छोड़ने के बाद जो बीच की cell है इस प्रारंबिक कोशिका में विभाजन होता है कौन सावाला इस प्रारंबिक कोशिका में विभाजन होता है टी एस और इस टी एस ट्रांसवर्स विभाजन अनुप्रस्ट विभाजन के फल्सरोप तीन कोशिकाए बनती है एक बनती है उपरी, दो बनती है बीच में और दो बनती है नीचे की तरफ इसे हम बोल सकते है अपर, मिडिल, एंड, लोवर टियर जो यहां दिखाई दे रहा है लोवर, निचलर टियर, सोपान, इन तीनों सोपानों के अंदर जो सबसे उपरी सोपान की कोशिका है वो बिहेव करती है as supporting cell, supporting या सहायक लेकिन सारा का सारा जो development है उस सहायक कोशिका से ही होता है, इस supporting cell से ही होता है ये supporting cell जो है, वो यहां पर विक्षित होती है और विभाजित होने के बाद यहाँ पर कुछ कोशिकाओं का गुच्छा बनाती है जिसमें तीन प्रकार की कोशिकाओं होती हैं यहाँ नीचे अगर हम देखें तो यह जो नीचे की तरफ दो कोशिकाओं थी इनको बोलते हैं लेटरल, स्ट्राइल, फिलामेंट, इनीशियल सेल्स जो की बाद में बहुत काम आएंगी पार्स वे बंदे तंतू आरंबिक कोशिकाओं और नीचे वाली दो जो हैं उनको बोलते हैं बेसल, स्ट्राइल, फिलामेंट, इनीशियल सेल्स यह आधारियें बंद तंतू इनीशि supporting कोशिका TS विभाजन करती है जिसके फल्सरूप ये 3-4 कोशिका लंबा क्या बनाती है एक फिलामेंट बनाती है ये बन गया इस फिलामेंट की सबसे उपरी कोशिका जो है वो यहाँ पे विवार करती है कार्पोगोनियम मदर सैल के समान और इसमें कोई विभाजन नहीं होता ये कोशिका जो है इलोंगेटेड होकर धीरगित होकर एक सरचना बनाती है जिसका नीच्चा भूलावा भाग गोल होता है न इसमें जब ये ट्राइकोगाईन और कार्पोगाईन में कार्पोगाईन डवलब हो रहा होता है उसी वक्त जो लेटरल स्ट्राइल फ्लामेंट इनिशियल सैल है और जो बेसल स्ट्राइल इनिशियल फ्लामेंट सैल जो है ये लगातार विभाजन करके स्ट्राइल आधारि और पार्चवे तंतु बनाते हैं और ये जो आधारी और पार्चवे तंतु हैं ये इस संपूर्ण सरचना को एक धकन या एक पूरे के पूरे एन्वलप के समान धक लेते हैं इस पूरी सरचना को बोला जाता है पैरी कार्ब पूर सरचना जो गोलाकार दिख रही है उसको तो हम बोलता है सिस्टो कार्प और इस आवरण को बोला जाता है पैरी कार्प अर्थात कार्प के उपर कार्पोगोनिया है तो कार्प के उपर का आवरण देट इस पैरी कार्प यह है complete development of कार्पोगोनिया after fertilization ओ सरी क्या बोलते हैं development of कार्पोगोनिया अब हम आते हैं निशेचन पे fertilization gametangia are dispersed with the help of water current spermetangia के फटने और जल के करणट के साथ में spermacea जो है वो chemotactic रसाइनुचलन दुआरा आकर्सित होते हैं female trichogyn की तरफ और पानी की लहरों के साथ या करणट के साथ बहते हुए वहाँ पर वितरित होते हैं या दिसपर्स होते हैं few spermacea become attached to the tip of the receptive trichogyn उस receptive trichogyn से यह यहां पर आते हैं और उस पे जवारा जो mucilage शड़का जाता है उस स्तावित mucilage से आकर्सित होते हैं और उस पे चिपकते हैं out of many only one become successful उन सब में से सैंकडों या हजारों में से एक successful होता है the common wall is successful spermacea और trichogyn dissolve at the point of contact and the male nucleus pass to the female nucleus और इस प्रकार जो है male nucleus female nucleus के बीच के nucleus के बीच में क्या हो जाता है संपर्क या यहां पर fusion इसको best word बोलेंगे fertilization initiation complete होता है इस initiation के उपरांत male और female nucleus के मिलने से बनता है एक जाइगाट जो की होता है दुविगोनित अवस्था सामाने अवस्थाओं में यह जाइगाट जो है o score में convert होता रेस्टिंग phase शो करता है लेकिन जीवन चक्र की दूसरी विशेश अवस्था जो है वो यहां पर हमें देखने को मिल रही है that is carpo sporophyte जिसके लिए हम कह सकते हैं it is recessive and dependent on gametophyte plant जो haploid plant है उसके ओपर और कौन से वाले haploid के ओपर female gametophyte के ओपर यह जो है यह dependent होते है this is diploid sporophytic phase in life cycle of polycyponia and it is dependent upon the gametophytic haploid phase or gametophytic haploid female gametophyte female gametophyte के ओपर यह जो होता है the diploid part of carpo systocarp represents the carpo sporophyte यह important हो सिस्टो कार्प का बनना ही सिस्टो कार्प का बनना ही carpo sporophyte की सरचना को शो करता है अगर हम कहें carpo sporophyte कोई अवस्था है नहीं है नहीं इसका कोई physical appearance है female carpo gonia की सरचना में develop एक बड़ जाएगोड डवलप होने के बाद वहीं पर ही उसी स्थान के अंदर सिस्टो कार्प के अंदर डवलप होते हैं carpo spores इस संपून सरचना और इनके development की अवस्था कोई बोला जाता है carpo sporophyte the carpo sporophyte और carpo spor यह बोल सकते हैं gonimocarp is made of many gonimoblast flammets attached on the placental cell इन कोशिकाओं से डवलप होता है placental cell अर्थाथ प्लेसेंटा कोशिका और यह प्लेसेंटा कोशिका जो है वो cover by strile cover जिसको हमने पिछले वाले डाइग्राम में समझा था एक बंदे आवरंड से डवलप होती है जिससे हमने बोला था pericarp pericarp आवरंड जो की बने थे lateral strile flammets से और basal strile flammets के development से the terminal cell जो सीरस्थ कोशिका है from the carpogonium इसी terminal cell जो की फूली भी कोशिका है इसी से डवलप होता है किसका carposporogonia यहां पे नाम बहुत important है वहां हमने नाम दिया था carpogonadhani यहां पे नाम देंगे carpogonadhani that is carposporogonia carpogonium नाम इसलिए आ रहा है क्योंकि यह female carpogonia में ही डवलप हो रहा है इसलिए carpogonium इसमें अब fertilization या female egg डवलप नहीं होगा यहां पर asexual structure अर्थाथ spores का development होगा इसलिए carpogonia the deployed carpogonium are liberated through the osteol carpogonia में छिद्र बनने से seeds पे छिद्र बनने पर एके करके बूंद विदी से carpogonium से liberated होते हैं और liberated होने के बाद यह सीधे ही जल में गिरते हैं और germinate होते हैं suitable substratum पे मतलब अनुकूल परिसितियों में deployed part of the cystocarp represent as carpois porophyte यह हम उपर भी लिख चुके हैं deployed part of the cystocarp is carpois porophyte यह हम add कर चुके deployed nucleus within the gigot is transferred into axillary cell और यह जो deployed nucleus है within the gigot यह यहाँ पर axillary cell के रूप में develop होता है और यही यहाँ पर पूरे के पूरे cystocarp को develop करता है next यह है वो सरचना जिसको हम देखें अगर इसी diagram को मैं आपको बताओं तो हमने यहाँ पर female that is main branch that is trichoblast और इस trichoblast के ओपर हमने develop किया था carpo sporo gonia को that is carpo sporo sorry carpo gonia यहाँ पर develop हुआ था zygote यह zygote यहीं रहेगा बाकी के सारे के सारे flamen जो है वो degrade हो जाएंगे और यह संपूर्ण सरचना जो है वो कहां आ जाएगी यहाँ नीचे के तरफ आ जाएगी supporting cell में इसी के साथ यहाँ पर supporting cell के साथ कौन था lateral strel branches और basal strel branches यहाँ पर यह जो carpo sporo fight है यह यहाँ पर develop हुआ यह बहुत सारी cells बनाएगा that known as placental cell इस placent cell पर 2-3 कोशी की filament बनेंगे इन्हें बोलते हैं carpo sporo gonian filaments इनकी जो searsust कोशी का है searsust कोशी का कहला किया carpo gonial mother cells या initials और यह searsust कोशी का convert हो जाती है किसमे carpo gonia में और बाकी की जो सरचना है वो complete basal strel supporting strel के माध्यम से यहाँ पर पूरी तरीके से क्या हो जाती है इससे ढख दी जाती है जो की ऐसी सरचना के रूप में हमें दिखाई देता है इस सरचना को बोलते है सिस्टो कार और इसी अवस्था को बोला जाता है carpo isporophyte जो की dependent और मात्र थेलस के उपर ही डवलप होती है स्वतंत्र इसका जीवन संभव नहीं है next अब हमारा मुख्य तीसरा जो point आ रहा है वो है tetraisporophyte reproduction method को show करती है यह represent करता है यहां पे reproduction जो है वो asexual होगा the tetraisporophyte phase in an independent and prominent phase in the life cycle of polysiphonia the diploid tetraisporophytic phase develop on direct germination of carpo spores asexual reproduction take place by haploid non-motile tetraispores the morphological these morphologically these plants are similar to the haploid gametophyte tetraisporophyte भी दिखने में थोड़ा-थोड़ा male plant या gametophyte plant की तरह दिखता है लेकिन दोनों में फरक है gametophyte plant haploid होता है और reproductive organs को develop करता है जबकि tetraisporophyte जो है वो थोड़ा ज्यादा develop होता है लेकिन diploid होता है और asexual spores या tetraisporengia को develop करता है reproductive organs को develop नहीं करता है ये structure है इसके हर lobe ये एक lobe है इस हर lobe के अंदर अगर हम देखें तो जो central siphon cell है जो की normal central siphon cell से छोटी होती है develop into a tetraisporengia initial और यहां और कोई further development नहीं है इसका protoplast सीधे meiosis division करेगा अर्दुसुत्री और protoplast चार haploid nucleuses को develop करेगा और वो सभी nucleus develop होकर यहां पर spore बनाएंगे these spores are known as tetraispores तीन हमें front में दिख रहे हैं और एक इसके पीछे की तरफ है that position is known as tetraisporengia और इसी लिए इसको बोला जाता है tetraisporeo fight जो की dominant है long live है इस तरीके से अब हम यहां पर बात कर सकते हैं complete life cycle जिसकी हम बात करें triphagic यहां पर हमारे पास में triphagic अगर life cycle के हम बात करें तो सीधा सीधा हमारे पास में तीन representations आ रही हैं उसी के according हम चलें तो first number पर है gametophyte first number पर है gametophyte gametophyte जो की खुद क्या है एन है और यह धारण करती है male gamet और female gamet को female gamet और male gamet को तो इसके लिए अगर अपन बात करें तो gametophyte जो है वो कैसी है वो है dioeces जिसमें male और female gametophyte plants अलग-अलग है तो ऐसे में यहां पर अगर अपन बात करें तो यहां पर develop होता है male gametophyte and female gametophyte male gametophyte develop करता है यहां पर spermacea और female develop करता है कार्पोगोनिया spermacea में develop होता है sperms और कार्पोगोनिया में एक ही सेग्ड कनवर्ट होती है into the egg male के अदर बहुत सारे numerous और यहां पर एक fertilization fertilization से finally क्या बनेगा जाइगउट जो की resting phase show नहीं करता है immediately terminate होता है या divide होता है and develop into the carpo sporophyte phase इस carpo sporophyte phase में यह filament डवलामेंट डवलामेंट करते है placental cell को और placental cell जो है वो डवलामेंट करती है मियाइटोसिस यहां पर माइटोसिस डिविजन ही देखने को मिलेगा जिसकी वज़े से यहां पर वोई to and मतलब deployed carpo sports को डवलाप किया जाता है by the liberation of osteo from cystocarp यह जो carpo sports है यह liberate होते हैं into the water और अनुकूल परिश्थितियों में favorable conditions में they can germinate and develop a new thallus जो की independent है स्वतंत्र है अलग है gametophyte से दिखने में सेम है लेकिन बिल्कूल स्वतंत्र है इस gametophyte thallus को develop करता है known as tetrasporophyte tetrasporophyte thallus जो है वो अभी भी कैसा है deployed है इस tetrasporophyte के अंदर अनुकूल परिश्थितियों के अंदर यहाँ पर develop होती है tetrasporangia और tetrasporangia के अंदर develop होता है सबसे पहले meiosis division जिसको हम reduction division के नाम से भी जानते हैं इस meiosis division के वज़े से tetraspor जो है वो सीधे germinate होते हैं two tetraspors develop into male and two tetraspors are develop into female gametophyte इस तरीके से जीवन चक्रपूर्ण होता है इसमें asexual और sexual reproduction दोनों एक दूसरी को alter करते हैं प्लस जीवन चक्र में तीन अवस्थाय दिख रही है एक agonit है जो की independent है दूसरी कार्पोस प्रोफाइट जो की divigonit है लेकिन dependent है और तीसरी यहाँ पर बात करें तो tetraspropot है जो independent भी है और divigonit भी है और prominent भी है तो ऐसी condition में यह जो सरचनाए है यह सरचनाए मिलके जीवन चक्र को पूर्ण करती है और इसमें तीन अवस्थाय हमें देखने को मिल रही है एक दो है कार्पो और तीसरी हमारी आ रही है यहाँ पर tetrasporophyte हम इसे बोलते हैं trifasic trifasic और trifasic अगर zelration की बात करें तो इस प्रकार की जीवन चक्र को बोला जाता है haploid, diploid, diplontic life cycle मितलब haplo diplodiploontic diplodiploontic life cycle of polysiphonium okay students तो यह complete life cycle है haplode, diplodiplo, diplontic इसको एक नाम और दे सकते हो haplode, diplodiplo, diplo को haplode, diplo, biontic भी बोला जा सकता है जो कि तीन आवस्ताओं के रूप में यहाँ पर represent हो रही है यह कुछ revision questions हैं जिसके उपर हम यहाँ पर focus कर सकते हैं जो कि यह पूरी के पूरे notes को consider करते हैं तो आज की class में इतना है students